आपने इस वीडियो को देखा किस तरीके से हिंदू रक्षा दल के लोगों द्वारा नारेबाजी की जा रही है। सैकड़ों की तादाद में एक कॉलेज के गेट के बाहर हिंदू रक्षा दल यानी जो हिंदू संगठन है उन लोगों द्वारा आंदोलन किया जा रहा है। पूरी जानकारी आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। नमस्कार, मेरा नाम NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak। तुम करो तो रासलीला, हम करें तो डैश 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 वाली कहानी पूरे देश में लगातार चल रही है। कोई भी कॉलेज हो, कोई भी विश्वविद्यालय हो, क्या वहां पर अल्लाह अकबर, जय श्री राम को तवज्जो दिया जाना चाहिए? मेरे हिसाब से नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि विद्यालय हो या विश्वविद्यालय हो, उसका मतलब होता है विद्या का आलय, विद्या का घर। लेकिन जैसे एक छात्र मंच पर पहुंचता है तो जे एस आर यानी जय श्री राम के नारे लगाने लगता है। तो जो प्रोफेसर थी उन्होंने कहा कि नारे लगाना ठीक नहीं है, आप मंच से नीचे उतरिए। फिर इसके बाद क्या होता है, छात्र नीचे उतर जाता है, लेकिन किसी ने वीडियो बना लिया और वीडियो को वायरल कर दिया। फिर इसके बाद क्या हुआ, हिंदू संगठन के जो तमाम लोग थे वे लोग भड़क गए और वे लोग सड़कों पर आ गए। सचिन गुप्ता लिखते हैं, यूपी गाजियाबाद के ABES इंजीनियरिंग कॉलेज में जय श्री राम बोलने पर छात्र को महिला प्रोफेसर ने मंच से उतारा। हिंदू संगठनों के विरोध के बाद कॉलेज ने केस की जांच के लिए हाई पावर कमेटी बनाई। डायरेक्टर ने स्पष्ट कहा, इस केस में छात्रों पर कोई एक्शन नहीं होगा। फिर इसके बाद क्या होता है, मामला आगे बढ़ता है, कमेटी बनाई जाती है। तो जो महिला प्रोफेसर हैं ममता गौतम एक वीडियो जारी करती हैं। वे कहती हैं, मुझे या मेरे संस्थान को जय श्री राम स्लोगन से कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसके बाद बात और आगे बढ़ती है। गा-, अ, सचिन गुप्ता ही लिखते हैं, गाजियाबाद में ABES इंजीनियरिंग कॉलेज की वेबसाइट हैक, प्रोफेसर ममता गौतम का फोटो शूर्पणखा के रूप में लगाया गया। कल इसी कॉलेज में जय श्री राम बोलने पर प्रोफेसर ने छात्र को मंच से उतार दिया था। और अब नया अपडेट आया है, गाजियाबाद के ABES इंजीनियरिंग कॉलेज ने प्रोफेसर ममता गौतम और श्वेता शर्मा को सस्पेंड कर दिया। दोनों पर आरोप है कि उन्होंने एक छात्र को जय श्री राम बोलने पर मंच से उतार दिया था। और आज ये जो हिंदू संगठन के लोग हैं, ये लोग हिंदू, अ, लिखते सचिन गुप्ता इस पर, हिंदू रक्षा दल कार्यकर्ताओं ने गाजियाबाद के ABES कॉलेज गेट पर हनुमान चालीसा पढ़ी। वे उन दोनों प्रोफेसरों का विरोध कर रहे थे जिन्होंने जय श्री राम बोलने वाले छात्र को मंच से उतारा था। वीडियो आपने पहले देखा और अब एक बार फिर से वीडियो को देख लीजिए।
आप सोचिए कि अगर किसी टीचर ने, किसी प्रोफेसर ने जय श्री राम बोलने से रोक दिया, उसके खिलाफ किस तरीके से ये हिंदू सेना के लोग, हिंदू रक्षा दल के लोग सड़कों पर उतर आते हैं। लेकिन सवाल यही है कि अगर आपको इतनी ज़्यादा दिक्कत है, आप लोग चाहते हैं कि कॉलेजों में, विश्वविद्यालयों में, स्कूलों में जय श्री राम के नारे लगवाए जाएं, तो फिर अल्लाह अकबर से क्यों आपको दिक्कत होती है? तमाम ऐसे वीडियो सामने आते हैं। संविधान में, कानून में कहीं ऐसा नहीं लिखा गया है किसी भी कॉलेज में, किसी विश्वविद्यालय में जय श्री राम के नारे लगवाए जाएंगे। और आपको अगर संविधान में भरोसा है, विश्वास है, आप जाइए पुलिस के पास, कार्रवाई करवाइए। लेकिन आप लोग पुलिस के पास नहीं जाते, आप लोग कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करते, ना ही कोई कानू-, कानूनी कार्रवाई करवाते हैं। आप लोग बस सड़कों पर उतर आते हैं और आंदोलन करने लगते हैं। लगातार इंजीनियरिंग कॉलेज कह रहा है कि जो दोनों टीचर हैं जिन पर एलिगेशन लगा, आरोप लगा है, उन लोगों को सस्पेंड कर दिया गया है, उन टीचरों को कॉलेज से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। फिर किस बात का आंदोलन और सुप्रखा बनाने की, सुप्रखा जैसा दिखाने की क्या ज़रूरत है एक टीचर को, मो-, ममता गौतम को? लेकिन ये हिंदू रक्षा दल के लोग हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर लगता है कि जय श्री राम या हिंदू धर्म का विरोध किया जा रहा है, इससे आपत्ति है, तो तमाम ऐसे लोग हैं जो इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं, न्याय मांग रहे हैं, तो हिंदू रक्षा दल वाले वहां पर क्यों नहीं पहुंच पाते? कोई जवाब देगा? लगभग डेढ़ महीनों से दिल्ली विश्वविद्यालय की प्रोफेसर डॉक्टर रितु दलित समुदाय से आती हैं, हिंदू हैं, उनके लिए कोई हिंदू दल का नेता, कोई हिंदू दल का संगठन क्यों नहीं आता? जंतर मंतर पर पहलवान बेटियां कई महीनों तक उन लोगों ने आंदोलन किया, उनके समर्थन में हिंदू दल के लोग क्यों नहीं आए? क्या ये लोग हिंदू नहीं हैं? और तमाम लोग ऐसे हैं जो अपने बच्चों की फीस नहीं भर पा रहे हैं, हिंदू हैं, हर एक जाति से आते हैं, हर एक कैटेगरी से आते हैं, उनके लिए हिंदू दल के लोग सड़कों पर क्यों नहीं उतरते हैं? और वे लोग बाकायदा जय श्री राम भी बोलते हैं, लेकिन इनको राजनीति करनी है, इनको माहौल खराब करना है। आपने देखा था एक परमहंस दास है, वो क्या कहता है कि जो भी व्यक्ति स्वामी प्रसाद मौर्य का गला काट के लाएगा, सर कलम करके लाएगा, उसको हम 25 करोड़ रुपए का इनाम देंगे। स्टालिन लेकर कहता है कि जो स्टालिन का सर कलम करके लाएगा उसे 10 करोड़ रुपए का इनाम दिया जाएगा। पैसा कहाँ से आएगा, पैसा कहाँ से आता है, कोई जवाब नहीं। और इससे आगे बढ़ के परमहंस दास कहता है कि अगर कोई भी व्यक्ति स्वामी प्रसाद मौर्य और स्टालिन का सर कलम करके नहीं लाता तो वो खुद निकल जाएगा और स्टालिन का, स्वामी प्रसाद मौर्य का सर कलम करके लाएगा। आप सोचिए किस तरीके से लगातार खाई पैदा की जा रही है, अमीर और गरीब में, हिंदू मुसलमान में, मुसलमान सिख में, हिंदू और सिख में, हिंदू और ईसाई में, ईसाई और मुसलमान में एक खाई लगातार बनाने की कोशिश, जो नफरत की दीवार है उसको लगातार लंबी मोटी चौड़ी करने की कोशिश तमाम नफरतियों के द्वारा किया जा रहा है। अब आप बताइए, अगर टीचर ने उतार दिया तो आप मंदिर जाइए, वहाँ पर आप नारे लगाइए, किसी को कोई आपत्ति नहीं है। तमाम वीडियोज वायरल होते हैं जिसमें टीचर कहती है बोलो अल्लाह अकबर, तो इनको आपत्ति हो जाती है। ये लोग कहते हैं ये तो शिक्षा का घर है, शिक्षा का मंदिर है, विद्या का आलय है, यहाँ पर तो ऐसे नारे नहीं लगाए जाने चाहिए। लेकिन जब कोई छात्र जय श्री राम के नारे लगाता है और टीचर कहती है तुम उतर आओ, उतरो मंच से, ऐसे नारे मत लगाओ, तो पूरा विवाद खड़ा कर दिया जाता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोग क्या सोचते हैं, क्या जय श्री राम के नारे लगाना ठीक है या फिर ठीक नहीं है? आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।